Hello friends, welcome to my channel ALLJob Notification. So friends, today we will discuss a machine input output question of reasoning, and this is important for your IBPS PO mains and further जो भी PO mains and clerical mains के एग्ज़ाम हैं उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, सो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे ये इनपुट दिया हुआ है हमें, ठीक है, eight seven one six three six nine one four four और एट टू। ओके, सो ये है स्टेप वन जो है हमारा। इसमें क्या किया है आपको, आ, यहाँ पे एरो शो किया हुआ है, इन, आ, ये मतलब एग्जांपल है, उसके बाद मैं आपको क्वेश्चन दूंगी, वो आपको ट्राई करना है। ओके, सो यहाँ पे जो बॉक्स वन है उसका, आ, फोर्थ बॉक्स के साथ लिंक है, सेकंड का फिफ्थ के साथ है एंड थर्ड का सिक्स्थ के साथ है। ठीक है, सो आपको यहाँ पे मैथमेटिकल ऑपरेशन अप्लाई करने हैं, मल-, मतलब प्लस माइनस डिवाइड या फिर मल्टीप्लिकेशन या फिर स्क्वायर क्यूब, कुछ भी मतलब लॉजिक लगाना है जिससे आपका ये फिट बैठ जाए। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। स्टेप वन में क्या किया है, ये जो दो बॉक्सेस हैं, अ, इसमें क्या किया हुआ है, देखो नाइन से एट गया वन एंड सेवन से वन गया सिक्स। ठीक है, बाकी जो सेकंड बॉक्स का फिफ्थ के साथ देखना है तो स-, अ, फोर से वन गया थ्री एंड जो सेकंड डिजिट है उसका सेकंड के साथ ही माइनस करना है आपने, सिक्स से फोर गया टू एंड जो थर्ड बॉक्स है उसका सिक्स बॉक्स के साथ देखना है आपने, तो एट से थ्री गया फाइव एंड सिक्स से टू गया फोर। ओके, तो ये हमारा स्टेप वन आ गया। स्टेप टू में क्या किया है, वन फाइव और फोर एट, मतलब इन तीनों बॉक्सेस को मर्ज करके या फिर कोई दो बॉक्सेस को में ऑपरेशन अप्लाई करके ये दो बॉक्सेस आए हैं नीचे। सो इसमें आपको देखना है। ठीक है, इसमें क्या किया है, पंद्रह कैसे आया, मतलब वन और फाइव कैसे आया, देखो माइनस करके तो आएगा नहीं, सिक्स से वन, आ, सिक्स से थ्री, आ, थ्री से वन गया वन, थ्री से वन गया टू, सिक्स से टू गया फोर, नहीं ऐसा भी कुछ नहीं है। तो आपको क्या दिख रहा है, पंद्रह दिख रहा है ना, तो one multiply three multiply five, मतलब लेफ्ट लेफ्ट डिजिट को मल्टीप्लाई कर दो, तो one into three into five कितना आ गया, फिफ्टीन। ओके, यहाँ पे लिख दिया आपने। और उसके बाद सेकंड सेकंड डिजिट को मल्टीप्लाई करना है आपको, six into two into four. ठीक है, तो सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व फोर ज़ा फोर्टी एट आ जाएगा। ठीक है, स्टेप थ्री में क्या किया है, थ्री और सिक्स है, तो ये कैसे आया, सिंपल सा आपको दिख रहा है कि फिफ्टीन है। ठीक है, फिफ्टीन है तो वन प्लस फाइव कितना होता है, सिक्स, मतलब इनको ऐड कर दिया सिक्स और डिवाइड कर दिया टू से, तो थ्री आ गया। ठीक है, और यहाँ पे वैसे आठ चार बारह होता है, बारह को टू से डिवाइड कर दिया तो सिक्स आ गया। स्टेप फोर काफ़ी इजी है, बस इसमें, आ, जो आपका मेन स्टेप है ना, स्टेप वन और टू होता है, बाकी फिर इजीली आपको पता लग जाता है कि क्या पैटर्न चल रहा है। एंड एंड में नाइन है तो मतलब सिक्स प्लस थ्री नाइन, मतलब सम किया हुआ है। ठीक है, तो इसी बेस्ड पे आपको ये मशीन इनपुट आउटपुट सॉल्व करना है, जिसमें बॉक्सेस दिए हुए हैं। ये आपको इनपुट दिया है one four two nine two seven eight two four three and six three. ठीक है, one four two nine two seven eight two है ये, Four three and six three. So ये आपको सॉल्व करना है एंड प्लीज़ आपको आ, क्या कहते हैं कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताना है कि स्टेप फोर में क्या आपका आउटपुट आया। Okay so bye bye take care and please subscribe my channel. Bye bye.